अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आप लोग की बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे थे तो मैंने सोचा पेपर से पहले मैं एक वीडियो बना दूँ। आप लोग प्लीज़ काइंडली सुनते हुए जाइएगा, बहुत अहम इसमें मैंने मालूमात बताई हैं तो काइंडली सुनते हुए जाइएगा। ओके, सबसे पहले मैं ये बताना चाहूँगी कि आप लोग को बहुत बहुत बेस्ट ऑफ लक। और ये कि जो भी मैंने सारी प्रिपरेशन करवाई है, उम्मीद है आपने सब सुन लिया होगा और इसके अलावा भी आपने कुछ प्रैक्टिस की होंगी, क्योंकि आपको पता है जो जो मैंने टॉपिक करवाए उससे रिलेटेड और भी क्वेश्चन आ सकते हैं, क्योंकि मुझे तो पेपर नहीं पता ना, आपको पता है, मैंने तो एक तरह तैयारी करवाई है आपकी। Okay, so best of luck. अब मुझे एक ये बात बतानी थी कि banoqabil के जो स्टूडेंट्स हैं मतलब वो देंगे आज टेस्ट इंशाअल्लाह चार बजे तक, उन्हें पाँच चार पाँच बजे तक पहुंचना है, तो आप अपनी घर की टाइमिंग से देख लें अपना क्या डिस्टेंस है कायदे आज़म का। अच्छा, मैं ये बताने बताने का मकसद है इस वीडियो में मेन चीज़ के स्टूडेंट्स को नहीं पता चल रहा कि कायदे आज़म का मज़ार कहाँ है और क्या कहाँ नहीं है। मैं अभी अपने कमेंट सेक्शन में उसका लिंक शेयर कर दूँगी, गूगल से मैंने सर्च किया है, आप लोग वहाँ जाइएगा और वहाँ पर देख लीजिएगा कि बाइक पर कितना आपका डिस्टेंस है यहाँ से। और वैसे तो रेड बस भी जाती है और red bus green bus, okay, ये दोनों आपको वहाँ पर पहुँचा देंगी। फिफ्टी रुपीज़ या हंड्रेड रहेंगी, अगर आपका ज़्यादा दूर घर है तो हंड्रेड ले लेंगी, आप उसमें बैठ के जा सकते हैं, या आ, आपकी अगर कोई पर्सनल ट्रांसपोर्ट है अपनी प्राइवेट तो आप उसमें भी जा सकते हैं। और ये बताना था एंड बिल्कुल भी आपको घबराना नहीं है। ओके, फिफ्टी एम सी क्यूज़ हैं, सारे के सारे करने हैं, कुछ नहीं छोड़ना। पहले मैं ये बता दूं, वैसे मैंने प्रीवियस वीडियो में भी बता चुकी हूँ, दोबारा बता देती हूँ कि जो मेजॉरिटी एम सी क्यूज़ हैं वो कंप्यूटर के आएंगे। ओके, कंप्यूटर में ज़्यादा तवज्जो दिएगा। और जो मैंने आईटी के करवाए हैं क्वेश्चन वो उससे भी रिलेटेड आप टॉपिक पढ़ लीजिएगा, और जिन्होंने नहीं देखी है जल्दी जल्दी देख लें सारी। और सॉरी जो इंग्लिश के साथ हुआ है, आपको पता है वो इंग्लिश की जो मैंने वीडियो का किया था, एक्चुअली क्या हुआ था कि मैंने रात में डाली थी तो वो पता नहीं चला, मैंने इसलिए अभी सुबह उठी तो मैंने देखा। सो आप जल्दी से जल्दी वो उसको भी देख लीजिएगा। और उससे रिलेटेड जो है टेंसेस तो आपको पता है, मैं थोड़ा बता देती हूँ। तीन टाइप के टेंसेस होते हैं, प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर। आपको पता है प्रेजेंट में भी जो है चार टाइप्स होती हैं, सिंपल प्रेजेंट मतलब प्रेजेंट इंडेफिनिट, या प्रेजेंट कंटिन्यूस, प्रेजेंट परफेक्ट या प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस। इसी तरीके से पास्ट की भी टाइप होती हैं और फ्यूचर की भी टाइप होती हैं। अब प्रेजेंट सिंपल जो होते हैं उसमें जो वो, वो लगती है हेल्पिंग वर्ब जो होता है वो बस फर्स्ट फॉर्म ही लगेगी और उसके साथ एस और यस लगता है वर्ब के साथ। ओके, अच्छा प्रेजेंट कंटिन्यूस में क्या लगता है, फोर्थ फॉर्म लगती है, मतलब आईएनजी वर्ब के साथ आईएनजी की फॉर्म लगती है। जो भी आप आपको अगर क्वेश्चन में एमसीक्यू में नज़र आ रहा हो कि ये अभी मौजूदा दिन की बात कर रहे हैं, मोस्टली वो लोग ना बता रहे होते हैं कि टुडे का बता दिया तो समझो आज की बात हो रही है, या यस्टरडे का बता दिया तो कल की बात हो रही है, टुमारो का बता दिया तो आगे विल की बात हो रही होगी, फ्यूचर की बात हो रही होगी। इस तरीके से ये आपकी इंडिकेशन होती है वर्ड में। वो उसमें एमसीक्यूज में थोड़ा वो एग्जामिनर बता देता है कि मेन चीज़ लिख कर कि आप उसको पहचान सकें। ओके, अच्छा अब मुझे ये बताना था कि आ, वो फ्यूचर का भी थोड़ा मैं बता सॉरी प्रेजेंट का मैंने परफेक्ट का भी बता दिया, थर्ड फॉर्म लगेगी, और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस का थर्ड फॉर्म के साथ आई एन जी भी लगेगी, और उसमें जो वो हेल्पिंग वर्ब होता है ये तो आपके फिंगर टिप्स पे होना चाहिए। तो हाँ मैं ये बता रही थी हैज़ बीन, हैव बीन और थर्ड उसकी थर्ड फॉर्म लगेगी। अच्छा पास में भी यही होगा, बस पास में हैव बीन, हैज़ बीन की जगह हैड बीन और है और हैड बीन ही लगेगा, ओके, और थर्ड फॉर्म लगेगी। अच्छा आप ना इस वीडियो को प्लीज़ मैं जल्दी इसलिए बना रही हूँ, बहुत कम टाइम रह गया, तो आप जल्दी जल्दी उसको सुन लें, आहिस्ता बोलने का भी टाइम नहीं है, तो आप थोड़ा अपना दिमाग का भी वो थोड़ा जल्दी वो कर लें, ओके, समझ लेंगे, कोशिश करें। तो पास में भी आपको पता है सिंपल पास में क्या होता है कि सेकंड फॉर्म लगती है, कोई फर्स्ट फॉर्म नहीं लगती, सेकंड फॉर्म लगती है। अब किसी एमसीक्यूज़ में सेकंड फॉर्म लगी हुई और कुछ भी नहीं लगा हुआ, कोई हेल्पिंग वर्ब में आप परेशान हो गए कि she wrote letter, she wrote a letter, okay, तो अब आप इसमें परेशान हो गए कि ये तो कुछ हेल्पिंग वर्ब नहीं है इसमें मौजूद, तो फॉर्म तो है ना, वर्ब की फॉर्म तो है ना, वर्ब की सेकंड फॉर्म में आप समझ जाइएगा कि वो आप पास की बात हो रही है, ओके, बस पास की, पास्ट इंडेफिनिट और कुछ नहीं। अच्छा पास्ट कंटिन्यूस की अब मैं बात करूंगी तो वही फोर्थ फॉर्म लगेगी, ओके। अब आप बोलेंगे प्रेजेंट कंटिन्यूस और पास्ट कंटिन्यूस में हम कैसे फ़र्क करेंगे, तो पास्ट कंटिन्यूस में आपको पता है कि क्या लगता है, वॉज और वर लगता है, जबकि प्रेजेंट कंटिन्यूस में क्या लगता है, एम आई एम, आई के साथ एम लगता है, बाकी आर और इज़। अभी इतना टाइम नहीं है तो थोड़ा ओवरव्यू बस मैं दे रही हूँ, तो काइंडली इसको कोशिश कीजिएगा डाइजेस्ट करने की। अच्छा अब मैं बताती हूँ पास्ट परफेक्ट का, हाँ पास्ट परफेक्ट का रह गया, पास्ट परफेक्ट में हेड लगेगा और उसका मैं बता चुकी हूँ। अच्छा अब बात आती है फ्यूचर, फ्यूचर की मैं बताती हूँ सिंपल, अगर विल लग रहा है ना किसी सेंटेंस एमसीक्यू में आपको नज़र आ रहा है तो आपको पता चलेगा ये फ्यूचर की बात है। बस विल ना विल बी लगा हुआ है और विल के साथ भी कौन सी फॉर्म लगी हुई है, विल के साथ फर्स्ट फॉर्म लगती है, जैसे रो राइट की फर्स्ट फॉर्म राइट ही होगी ना, ओके, तो इसी तरीके से अब हम बात करते हैं फ्यूचर फ्यूचर कंटिन्यूस की। फ्यूचर कंटिन्यूस में क्या होता है, वही फर्स्ट फॉर्म वर्ब की वो आईएनजी लगती है फर्स्ट फॉर्म के साथ, और क्या लगता है विल, ठीक है, विल बी, विल बी लगता है, या याद रखिएगा ये इसका हेल्पिंग वर्ब है। अब बात करते हैं हम फ्यूचर परफेक्ट की। फ्यूचर परफेक्ट में क्या लगता है, फ्यूचर परफेक्ट में लगता है हैज़ बीन, ओके, और थर्ड फॉर्म। अच्छा और फ्यूचर परफेक्ट की बात कर रही हूँ ना मैं, तो हाँ ये has been, okay, future perfect की has been, B double E N, okay, B double E N, कोई वो कंफ्यूज नहीं होएगा। अब बात करती हूँ मैं फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस की, तो अब यहाँ पर बी ई आई एन जी लग जाएगा, बाकी सब वही होगा, बस समझ गए होंगे। ये मैंने आपको थोड़ा सा ओवरव्यू देना था ताकि आप जल्दी से पढ़ के चल जाएं। इस तरीके के कोई भी एमसीक्यूज आएंगे तो आप इंशाल्लाह उसमें वो परेशान नहीं होंगे। अब बात आती है कि अगर आप लोग अल्लाह ना करे कोई रह गया पेपर से और आपको पता है रिज़ल्ट अनाउंस होगा हमारे चैनल पर, फ़िक्र नहीं कीजिएगा इंशाल्लाह। जैसा कि मैंने बताया कामरान टेसोरी साहब ने जब जो प्रोग्राम करवाया था फ्री आईटी का, तो हमने वहाँ पर लाइव आए थे हम लोग, और लाइव आपने अपना रोल नंबर बताया था और मैंने फ़ौरन से आप लोग अपना रिज़ल्ट बता दिया था, ओके, उसी वक्त ही। तो इंशाअल्लाह।
इस बार भी हमने यही सोचा है कि banoqabil का भी हम इसी तरीके से बताएंगे। तो आप लोग जैसे ही रिज़ल्ट आएगा आप बस हमारे चैनल पर इंतज़ार कीजिएगा, आप लोग बस फ़िक्र ना कीजिएगा, अपना रोल नंबर लिखना है लाइव सेशन में हमारी, तो इंशाल्लाह आपको उसका भी पता चल जाएगा। अब बात आती है कि अगर मिस हम पास ना हुए, अल्लाह ना करे, तो फिर क्या होगा। देखें आप ना कराची वालों के लिए बहुत अल्हम्दुलिल्लाह अपॉर्चुनिटी ये है कि पहले तो आ गया था kamrantesori साहब का प्रोग्राम, अगर उसमें अभी पास नहीं हुए तो बच्चे सोच रहे हैं हम कहाँ लें, अब यहाँ banoqabil का आ गया। अब banoqabil में भी अल्लाह ना करे कुछ हो गया, कोई आप लोग ना दे पाए, कुछ हो गया, तो फिर क्या होगा। किसी ने, बहुत सारे स्टूडेंट ने अभी तक फॉर्म भी फिल नहीं किया था, तो बोल रहे थे हम दे सकते हैं जाकर, तो देखें वहाँ जाकर आप बात कर लीजिएगा, रजिस्ट्रेशन वो लोग करवा देंगे। ओके, अगर नहीं करवाई, देखें आपकी लक पे है, प्रीवियस ईयर तो करवा दिया था, अब इस बार भी अगर रजिस्ट्रेशन आपने नहीं करवाई किसी वजह से आप रह गए थे, तो आप करवा सकते हैं। अब बात आती है कि हम लोग नहीं पास हुए तो क्या होगा। देखें अब सैलानी वालों का इनके बाद आने वाला और इंशाल्लाह उसकी भी मैं तैयारी करवाऊंगी, और यही मोस्टली जो एम सी क्यूज़ है इसकी प्रैक्टिस करवाऊंगी, और इससे भी ज़्यादा मतलब थोड़ा आता है उनका, वो हार्ड आता है, बट उनकी क्लासेस मैं बताऊं, अब पर्सनली बताऊं, बहुत अच्छी होती हैं, स्टूडेंट पे बहुत तवज्जो दी जाती है ये, और क्लासेस भी, सर्टिफिकेट भी मिलता है उधर, वो भी फ्री ही है, राइट। सैलानी वालों का IT के प्रोग्राम जो है वो इनके बाद आने वाला है banoqabil के बाद। तो अगर अल्लाह ना करे आप लोग किसी वजह से परश, वो पास ना कर पाएंगे तो आप लोग वहाँ वो भी दे सकते हैं। अच्छा, अब बात आती है कि स्टूडेंट्स ने ये पूछा था, और जो भी सवाल हो आप पूछ सकते हैं, बस मैं आपको शेयर कर दूंगी लिंक उसका गूगल से लेकर, तो आप वहाँ पर देख लीजिएगा आपके घर से कितना दूर है। मोस्टली स्टूडेंट को यही मसले हो रहे हैं। ओके, और आप लोग ने उम्मीद है मेरी सारी जो पास पेपर मैं शुरू से करवा रही थी जब से ये आया था banoqabil का, और अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह हमने डाला है इंग्लिश का, तो वो भी जिसने नहीं देखा है वो जाके देख लीजिएगा। और काइंडली जिन्होंने इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है वहाँ पर भी मैं अपडेट डालती रहती हूँ, तो आप वहाँ पर ज़रूर फॉलो कीजिएगा और कोई भी अपडेट ताकि मिस ना हो आपकी। ओके, और बस यही था। और मैंने कम्युनिटी पोस्ट पे एम सी क्यूज़ डाले हैं, तो वो काइंडली जाकर आप भी सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा, वो पास पेपर के हैं banoqabil के। एक एम सी क्यूज़ पूछती हूँ आप लोगों से, ये भी banoqabil के पास पेपर का है ताकि आपकी अच्छी से प्रैक्टिस भी हो जाए। जो सेकंड हाईएस्ट ग्लेशियर है पाकिस्तान का, उसका नाम मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ओके, और एक और एम सी क्यूज़ साथ ही साथ पूछती हूँ आप लोगों से, वो भी पास पेपर में आया हुआ है banoqabil की। केव हिरा मतलब गारे हिरा किस माउंटेन में है, ये भी आपको मुझे कमेंट में बताना है। वैसे मैं इसका आंसर आपको बता देती हूँ, जबल अन्नूर है, लेकिन आपको उसका आंसर मुझे ज़रूर बताना है। उम्मीद है आप लोग की अच्छी तैयारी हो गई होगी, और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, और मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना मत भूलिएगा। और आप लोग के बहुत अच्छे अच्छे कमेंट आ रहे हैं, thank you so much इतना प्यार देने का मुझे। बस आप लोग की दुआएँ चाहिए, और इंशाअल्लाह सैलानी वालों का भी मैं ज़रूर करवाऊँगी प्रैक्टिस, तो उसकी भी फ़िक्र नहीं कीजिएगा। बस दुआओं में याद रखिएगा, और best of luck for your test. अल्लाह हाफिज़।